एले जोस्तों आज के इस वीडियों हम बात करने वाले फुकरे 3 मोवी के 18 दिनों की 120 कलेक्शन के बारे में बात करने वाले हैं और साथ ही बात करेंगे मिसन रानी गंज मोवी की 10 दिनों की 1220 कलेक्शन के बारे में बात करने वाले हैं और बात करेंगे इन दोनों मोवी में से कौन सी मोवी ज़्यादा कमाई कर रही है और कौन सी मोवी कम कमाई कर रही है इन सब के बारे में बात करनवाल है और कौन सी मोवी ने बाजी मार लिया है और कौन सी मोवी रह चुके पीछे इन सब के बारे में बात करनवाल है अगर आ लेकन ये मोवी बोक्स ओफिस पर ऊकने का नाम नहीं ले रिए और ये मोवी लगातार अच्छी कमाई कर दिया और बोक्स ओपिस पर सुपर हीट हो चुक्ति आप देखने वाली बात होगी कि ये मोवी आगया ने वाले दिनों में और और कितने करोड की कमाई कर पाती है आप लोगों क्या लगता है ये मोवी आगे आने वाले दिनों में और कितने करोड की कमाई कर सकती है आप लोग कमेंट वसमें कमेंट करके बता सकते हैं तो चलिए आप सब सब पहले बात कर लेती इस मूवी की स्टार कास्ट कित इस मूवी स्क्रिन पर रिलीज के गया था सिनिमा अगर में वर्ल्ड वाइड आज इस मूवी को रिलीज हुए आठारा दिन हो चुकिये लेकिन ये मूवी अभी भी बोक्स अब इस पर चली ही रही है और बोक्स अब इस पर रुकने का नाम नहीं ले रही है और लगातार रिकोर्ड तो बात कर लिकिए 16 दिनों की ओफिसल क्लेक्शं के बारे में बात कर लिकिक 지금까지ильно के दिनाफ इंडियां आप कर लिक्सवाइब लैकिए एंडियां गया है 1002 कsplुद जहां बात कर ली चिए 16 दिनों की ओवरसिव का लिक्शन टिने éléments सोला दिनों में उवर्सिस से कलेक्शन कर लिया है 13 क्रोड पचास लाग अब बात कर लिते इस मूवी की सोला दिनों की वल्ड वाइट कलेक्शन की तिस मूवी ने सोला दिनों में टूटेल इंडिया नेट कलेक्शन कर लिया है 87 क्रोड 89 लाग अब बात कर लिते इस मूवी की 17 दिनों की worldwide collection की तो इस movie ने 17 दिनों worldwide collection कर लिया है लगभख 119 करोड के आजपास अब बात कर लेते इस movie की अठारवे दिन की collection की आज की collection की तो आज की दिन पर जिस तरह की उखी पैंस देखने को मिल रहे है और जिस तरह से advance booking हुई है उससे साब से देखा जाए तो आज के दिन पर यह movie लगभख दो करोड़ों पचास लाग का इंडिया नेट collection कर सकती है यह collection अभी early estimate collection है ओफिसल collection अभी आना बाकी है आप लोगों क्या लगता है यह movie आगया आने वाले दिनों में और खितने करोड़ की कमाई कर सकती है और आप लोगों को फुकरेतरी movie कैसे लगी आप लोग कमेंड़ो साथ परिनीदी चोपड़ा देखने को मिलने वाली है बात कर इस movie की बजट की तो इस movie का बजट लगभग 120 करोड़ के आस पास था और इस movie को लगभग 2500 स्क्रिन पर रिलीज किया गया था cinema अगरों में worldwide आज इस movie को रिलीज हुए 10 दिन हो चुकी है लेकिन यह movie box office पर हीट हो जाती है या फिर फ्लोप आप लोगो क्या लगता है यह movie box office पर हीट हो जाएगी या फिर हो जाएगी फ्लोप आप लोग कमेंड वसमें कमेंड कर क्या बता सकते हैं और आप लोगों ने इस movie को देख लिया तो इस movie की 8 दिनों की official collection भी निकल कर आ चुकी है तो अब बात करें इस मुवी की आट दिनों की ओवर्सिस की कलेक्शन कित इस मुवी ने आट दिनों की ओवर्सिस से कलेक्शन कर लिया है 4 करोड 25 लाग और इस मुवी ने आट दिनों में वलवाइट कलेक्शन कर लिया 31 करोड 45 लाग जाहां बात कर लेती इस मुवी की नौवे दिन के इंडिया नेट कलेक्शन कित इस मुवी ने नौवे दिन पर इंडिया नेट कलेक्शन कर लिया था दो करोड पांच लाग और इस मुवी ने 9 दिनों में ट्रोटल इंडिया नेट कलेक्शन कर लिया है 25 क्रोड पांच लाग चाहाँ अब बात कर लेती इस मुवी की नो दिनों की वल्डवाइट कलेक्शन की तिस मुवी ने नो दिनों में वल्डवाइट कलेक्शन कर लिया है लगभग 33 क्रोड की आसपास अब बात कर लिए थे इस मोबी की 10 वे दिन की collection की आज की collection की तो आज की दिन पर जिस तरह की हो की पैंस देखने को मेल रहा है और जिस दैसे advance booking हुई है उसस आपस देखा जाए तो आज की दिन पर ये मोबी लग भग 2 क्रोडो 550 लाग का Pork डिया net collection कर सकती यह collection अभी early estimate collection है official collection अभी आना बागी है आप लोगों क्या लगता है यह movie आगे आने वाले दिनों में और कितने करूर की कमाई कर सकती है आप लोगों ने cinema गरों में जाके मिसन रानी गंज movie को देख लिया है तो यह movie आप लोगों कैसे लगी आप लोग comment box में comment करके बता सकते हैं अगर आप लोग भी daily box इस collection वीडियो देखना पसंद करते हैं चैनल को subscribe कर दीजिएगा और bell icon call पर select कर दीजिएगा ताकि हमार सब वीडियो का notification आप लोगों तक सब सब पहले मिल सके तो चलिए दोस्तों आप लोगों से बहुत चल मिलते हैं और एक नए वीडियो में